बनती है एक काउं में एक बल का जो है पैदा हुआ माता पिटा बड़े दुखी हुए क्योंकि वो बहुत बेडोल था रूप रंग भी उसका अच्छा नहीं था शरीर भी जो है सुन्दर नहीं दिखता था तो और बच्चों की प्रती तो मापता का ध्यान देता था इसकी प अब क्या करें वो उसने सोचा कि अब इते कोई चाहता भी नहीं है चलो अपन शेयर चलें कोई काम मिल जाएगा तो करेंगे अब शेयर में पहुंचा तो एक थेला लगाने वाला उसमें अपनी चाय पानी की जो भी दुखान थी थेले में लगाता था जैसे लोग लगे त तो उसी के पास में और रात में अब क्या करें कहां जाए तो वहीं ठेले के पास सो गया सुवेरे से उस ठेले का मालिक आया तो उसने देखा कि यहां पर सोय हुगा है तो उससे खा कि क्यों कहां से आए तो उसने कहां उससे क्यों आए कि कुछ काम मिल जाए तो जाओ वो द दो दिया पानी भर भर की जल्दी जल्दी ले आया हैंड पंच से और सब दो धुआ के वड़िया से तो देखा इसने के है तो आदमी काम का भली थोड़ा कुरूप दिखता है लेकिन काम तो ठीक करता सु धीरे धीरे और वो भोजन इत्यादी उसको उसी पे मिलने लगा वही थेले के पास में सो जाता था सुबह रेसोट करके सारा थेला तैयार कर देता जब तक उसका माले का आता था वो माले उसकी कुरूप ताकी से और सुरू में जो ग्रहा काते थे बे उनको सामना नहो जावे सोसकों जान बूच के पानी लेने भेग देता था उस समय जब की ग नारे ठेला लगाते सो उनका बन्धा रहता पैसा, एत्ते पैसा देद रही हो, सो हमने हटा है एत्य से, और अगर तुमने दे हो तो हत्वा ने में, नगर पालिका का जो विर्यता है, नियम रेता, उसके अनुसार के भी यह ठीक है, यहां लगाओ, लेकिन इत्ते पैसा देना अब वो जो ठेले वाला था, उसकी इतनी इंकम तो थी नहीं, कि उतने चुका सके धीरे धीरे चुकाता था, तो एक दिन उसको नोटिस मिल गया, कि अगर तुमने दो दिन के अंदर और हजार रुपया नहीं भरे, तो तुमारा खेला यहां से हटा दिया जाएगा, अब द कि वो हमें नोटिस आगया, कि अब हटाना पड़ेगा यहां से, तो रड़का भी सूचता कि अब मैं कहां जाओं, यह ठेले वाले कि हां तो मैं थोड़ा काम करके और कुछ पा लेता था, अब देखना आप, दो दिन के बाद में वो तो इंतजार कर रहा है कि अब आता है क कोई और हताने के लिए, और कोई नहीं आया हताने के लिए, बलकि शाम को जो हताने आने वाले थे औरों का तो हताया उनने, इससे कुछ बोली नहीं, इसको बड़ा आश्चरी हुआ, कि हुआ क्या है, अब जो है, जब पूछा उसको बुलाके कि क्यो भाई, हमारा नोटिस आया था उसका क्या हुआ, कि तो हजार रुपईया भरे गए, तो कि तो हमाई हजार रुपईया किसने भर दिये, तो इसने का ये ये जो रड़का है, ये कौन है तुमारा, कि तो गया था, वहाँ पर बनने के लिए तुमने इसको बेजा होगा बनने के लिए तुमारा बताता है कि मालिक आपकी यहां से रात में आठ बजे काम पूरा हो गया मैं सो नहीं जा रहा था उतने मालुम पड़ा कि एक सरकस लगाए मैंने का देखाऊं तो सरकस में एक खील दिखा उसमें वो कुणा में मोर्टर साइकल निए चलाते चलाती हाँ ऐसे तो उसमें चाहते वो वो देखा रहा था और कि ऑगर कोहिं इसमें और जितनी मैंने पूरे रात अगर वो उसमें गोल जो घेरे में मोर्टर साही के चलाएगा तो एक हजार रुपए देंगे हमने कि अपका अगर मर भी जे हैं तो का फरक पड़ेगा मगर उसके हजार रुपएया तो काम ने आ जाएंगे अगर जीत गए तो सो बस इनने शुरू किया चलाना चलाता रहा चलाता रहा इतने लोगों के बीच में सब सुन रहे हैं उसकी वा घटना सब के मूँ से निकला के भाई रूपवान तो तुम ही हो भले ही तुम्हारा शरीर कुरूप है मुझे ये घटना अभी अभी पड़ी थी मैंने अगर आप पढ़ते हो उसमें इससे मुझे वालूम पढ़ा के अंतरंग के परनामों की दूसरे के करल्यान की और आत्म करल्यान की जो भावना है भले के जो विचार है वास्ताव में वो हमारे जीवन को सुन्दर करता है हमें भगवान की भक्ती यही सिखाती है कि यहां पर सब जीव जो है अपने उस आत्मस सरूखों भूल करके दुखी है हम जो है चाहें तो दूसरे जीव के लिए भी करल्यान में निमित बने और साथ में अपना भी करल्यान करें अगर ऐसी पवित्र भावना हो वे तो यह सुन्दरता हमें प्राप्त हो सकती है